जात करें अपने गुदय की बात करवान देवरों के महादेव से सहें, दिल से सहें शी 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 माँनों सब्साइ, नहीद जाय। बोला सर्दु विवातु मादु ओ बोला सर्दु विवातु मादु बोले माबा जबु तेरी मादु ओ बोला सर्दु विवातु मादु ओ बोला सर्दु विवातु मादु बगवान शिव की कथा करें। अगड़ामी की कथा करें। दीले कम करो। शिव कथा व्रयना कर रहें। बगवान संसर का पानान चरेतु करें। आपकी निर्मल बतु है। आपका निर्मल संसा माद। भरवान शिव की करें। अवश्य कर जाए। निर्मल मुमन सो मौजी पावाद। मौई जल चिव तब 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 तब। निर्मल सुभाव यदि आपका है। निर्मल मन यदि आपका है। तो आप घर्मात्मा के नजदी आवश्य करें। इल्मा गारू की बात था। देवरिशी नाराद ने पाता पारना था जैसे से। फिर वोई बात यहां पर आई हुए। कहीं पर भी बेट कर भजरू करो। कहीं पर भी बेट कर मंत्र जाब करो। कहीं पर भी बेट कर नामिस्तुमरन करो। शिवजीर तक आपके घर्दय की बात जरूर पहुचेगी यह निश्चित। यह निश्चित। कितना हमारे यहां के धर्जीर इतने समझदार होते हैं जो कपड़े सिलने वाले होते हैं। उनको भी हमालूम है कि कुर्टे में, शर्ड में, कपड़े में जेव भी लगाते हैं तो उल्टी हाथ की वर लगाते हैं। कुन से हाथ के लगते हैं। जम के मुझे लगाते हैं। उल्टे हाथ लेफ्ट की वर उल्टे हाथ की वर जेव लगाते हैं। समझने वाला वेक्षी समझ सकता है कि उल्टे हाथ की और जिव लगाने का एक काना होता है कि कभी शंकर जी के मंदर में जाओ और शिव जी को अगर जल चड़ाने के बाद जो तुम बेल पत्री उठा कर लेकर आओ उस बेलपत्री को आप मीचे वाली जेव में तो रखोगे ने अगर रखोगे तो बेलपत्री को आप लेकर आए तो अपने उपर वाली जेव में उसको रखोगे दरजी को ये मालूम है जितनी देव तक बेलपत्री इस दिल के पास में रहती है दिल की संचार को निरंतर करती रहती है और शरीर में रख्त के ब्लॉकेज को खोल देती है और हाटा टिक नहीं होने देदी फेल पत्री में वो फुन होता है तो ये जितने भी पुरुश लोग मंदिर में जाते हैं जल चड़ाने के लिए बगवान शिव का वरणान करने के लिए शिवजी को बेल पत्र चड़ाने के लिए शिवजी के महिं परकाजाद करने के लिए शिवी समरन करने के लिए हम उनको हमेसा करते रहते हैं कि शिवजी पर अगर बेल पत्र चड़ी है आपकी उल्टी जे वगदा लगी है तो एक पहले खाने से पहले थोड़ी ते जेम में रख लिया कर और जिससे आपके विदय का रख चांप की चलता है यह सुख देदेगा फिर कहीं है हम किसी को कुछ नहीं दे सकते आप यह मैं सोचना कि सीयोर वाला महाराज आपको कुछ देदेगा सीयोर वाला महाराज लो केवल इतना जरूर कैसकते हैं कि हम इस व्यास पीट से देवरी महादेव से यह प्रातना जरूर कर सकते हैं बाबा ये इतने जो तेने भगवान शंकर की घथा में आये हैं बाबा इतनी प्रपा जरूर करना कि इमकी जोलियों को खुशियों से जरूर भरना है हम कुछ नहीं दे सकते पर मेरा बोले ना को दे सकता एक पत्राया है कि मोर्धवज वैश्णों पत्मी श्रीमती दीव वैश्णों निवासी ग्राम कोहका डूंगर गाउं जिला राजनंद गाउं से आए हैं हमारा मुबाइल नमर ये कहीं बेटे हैं हाथ लाइए का जहां कहीं बेटे हों कहीं कर देटे हों मोर्धवज वैश्णों आप ही हैं हाथ दोनों हाथ लाद दे श्री शिवाए एक और दोनों हाथ इस तरह से लादो श्री शिवाए नमस्तों पर पहले तो आपको बढ़ाई बाभा देवादी देव महादेव ने जो आपको दिया है बाग्वान इसी कृता सपर करकर रखे गुर्देव मेरा गाउन बहुका तो जैसे शिवलोग हो गया है जपी जाओ शिवक्तों की लाइन श्री मंदर में लगी रहती है पहले शंकर के मंदर में कोई नहीं जाता था गुर्देव कोई पुजारी कोई पंडिक लिश्यू मंदर में नहीं बेटता था अप्श्यू मंदरों में भीड होने से बाबा देव अदिदेव महादेव का अनन्द है गुर्देव बाबा देवादी ने महादेर की प्रिपा हमाने शाली को दसवर्ष हो गया था परन्तु हमें संथान का सुख नहीं मिली हमने पत्वी इलाज करवाया डाक्तर ने पत्नी के गर्वा में गाट की समस्या बता दी उस समस्या के लिए हमने आप्रिशन तक करवाया तो भी संथान का सुख नहीं हो पाया पत्नी को गर्व नहीं ठेरा और गुर्देव हमें कोई लाग कहीं से नहीं मिला हम जोतिश का सहरा भी लिये उन्होंने गर्वों का खराभी बताया और वास्तु दोश्ता समस्या बता है हमने वो भी करा गुर्देव फिर भी हमें कोई फाइदा नहीं मिला हमें लाग नहीं मिला ये सारी बातें 2018 तक हम सब कुछ कर लिये गुर्व जी पर कुछ भी नहीं हो पाया गुर्देव हम काफी निराश हो गए थे फिर पत्नी के मन ने मिचार आया कि मैं भलवान की अराधरा में करती हूँ शिव जी को एक लोका जल चड़ाना परारण करती हूँ लड़ो गोपाल का खुजन करना परारण करती हूँ आपकी कथा हमने आस्ता चेनल में कथा सुनी और कथा सुन करी जब पिछले वर्ष हाले कोसा में आपकी कथा थी तब हमने टीवी के सामने कथा सुन कर भगवान से प्रातना करी कि हमारे चत्रीस गड़ में कथा हो रही है हे भोले ना सब दूर से हार गए अब आपकी हाजरी है किरपा करिएगा हाले कोसा तो दूर था गुरुदेव फिर भी हम पति पत्नी ने साथ दिन तक कथा पहले टीवी के अंदर दो तिन दिन श्रवड करता एक दिन आपने कहा था कि जो पंडाल में वेटता है उसको बाबा जरूर कुछ देता है हमने हाले कोसा में जाकर एक दिन की कथा सुनी तीन महिने के अंदर मेरी पत्नी का घर बठेर गया अभी सात्तवा महिना चल रहा है गुरुदेव इसलिए मेरी धर्म पत्नी यहां नहीं आई है पर बाबा को मैं दोख लगाने के लिए आया हूँ कि तुने तीन महिने में मेरी गोल पत्नी यह शिवा जो भड़ी है संग्या बैठिये मौर्धर वेष्णाओं जी पैठिये शिवाये नमस्तु क्या देगा वो उसके उपर क्या प्रणान करेगा वो उसके उपर आप तो केवल तेरे मंदर में आना मेरा का मेरे और मेरी बिवड़ी बनाना मेने तेरे ही गोल से ओ बाबा तेरे ही गोल से हावा बिच उड़ती जावानी बाबा तोर ना कुछ थड़ती का में कड़ती जावानी भोले मेरे तेरी प्रत शंबो मेरे तेरी प्रत हवा बिच उड़ती जावानी बाबा तोर ना कुछ थड़ती जावानी शिवक्रपाई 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 आप किस भाव से वेठे हो कहां वेठे हो किस ज़बहां पर वेठकर कथा सुनगे किस इस्थान पर वेठकर कथा रस्तत वद्रिड़ कर रहे हो ये तो बाबा ही जावानी इल्लमागारू अपने पती के सांथ में गाउं में चली गई गरवस्त बच्चा जो आठ महिने का हुआ था उसको समी के पत्ते से दवाकर समी के पेड़ते नीचे छोड़ कर चले गए हैं रोती रोती गई है कि मैं काशी जा रही हूं शिव के द्वार जा रही हूं संकर के द्वार जा रही हूं और तो भी मेरे ललाट पर शिवजी ने की दुख लिए भगवान ने ऐसा दुख मेरे ललाट पर रिखा रो रही है इल्लमा गारू पती समझा रही है जनम मरन परन भगवान के हाथ में यह तुख क्यों रोती है इल्लमा गारू रोते रोते कहती है अगर मेरा बेका मरआ हुआ हुआ है तो यह तो गड़े दुख की बात है क्योंकि मैं संकर के मंदीर काशी जाIG ऩुए शिव के द्वार जाए एनंने एक लोटा जल लेकर जब हम अपने घर से निकलते हैं कि अपने घर से निकलते हैं하면 तब भगवान का नाम लेकर निकलते हैं कि मैं संकर जी के मंदिर एक लोटा पानी चढ़ा के आरही dif को many पूछे तुमसे कहा जा रहिए अभी एक लोटा पानी चढ़ा कि अभी संकर dita मंदिर जरूق शीव जी को एक लोटा जल चढ़ा कि आरहाि Initiator not अपके मन्ने भाव। आपके मन्ने शंग। आपकी जिव्यां पर शंग एक ही है। मैं अपनी संक्र जी के मंदर जाहिं हूँ इतनों का जिल चड़ागा लगा ही हूँ. और ताक आप संक्र के दार गए हो। आप शिम की चोथट पर गए हो। जितनी देर आप अपने घर से चल कर जितने कदम चल कर संकर जी के मंदिर पर पहुचे हो उतने कदम चल कर मेरा केलाश अधिपति तुमारे दर्वाजे पर पहुचाए तुम्हारे दुख को तुम्हारे पश्च्ट को पाता है परमकुझ गुरु नानक देुजी महाराज गुरु नानक देुजी महाराज अब मिवाणी में हमेसा कहते हैं कि जफिया जिसने जफा है जिसने भगवत नाम को जफ लिया है जिसने गुरु नाम को भगवत नाम का जफ कर लिया है गुरु नानक देवजी करते हैं उसका संकट जिसका नाम जफा उस जफिय हुए नाम से ही कट गया है यह गुरु नानक देवजी करते हैं जप्या जिसने जपा गुरु नाना के उजी बाले से कहते हैं कि जिसने नाम का पुचारण कर लिया भगवत नाम जप लिया भगवत कीरतन का नाम भगवति स्मर्ण का नाम जिसने जपा है जिसने प्रभू नाम को जपा है उसका संकट उसमी नाम कर दो गुरु नाना के उज अपनी वानी ने गुरु नानक देवजी महाराज हमें साथ भगवत नाम के लिए भगवत इस्मर्ण के लिए भगवान की बक्ती के लिए में साथ हमाराज के लिए जो गुतो दुनिया के लोग आपको भगवान-संकर की बक्ती से भगवान की बक्ती से बढ़ताएं है दुनिया के लोग कहेंगे संकर जी के बार बजन करने से कुछ नहीं होगा राम जी का बजन करने से कुछ नहीं होगा भगवान का बजन करने से कुछ नहीं होगा दुनिया के लोग तुमें इस भगवान की भक्ती से हटाएंगे और हटाने के बार वो तुम्हें दूसरी जगा ले जाकर बिठाएंगे वो इसलिए बिठाएंगे क्योंकि वो चाहते हैं कि ये हमारा हो जाए और एक बार यदि हमारा हो गया फिर हम कहेंगे यहां बेख यहां बेखेगा हम कहेंगे महां बेख महां बेखेगा हम कहेंगे उधर उधर बैठेगा यह तुम्हें समातन धर्म से काट करगा दूसरी जगा कसम दिलवा दिलवा के ले जाएंगे और बाद में तुम्हें एक चुलू भर पानी में मरने के लायत नहीं छोड़ेंगे इसलिए समझ जाओ भान के कटोरे वाले जठीजगड़ वाले जड़ा प्रेम से समझ जाना दुनिया के लोग भटकाएंगे सोगन दिलाएंगे कसम खिलवाएंगे मारत से रखाएंगे तो मैं सनातन धर्म से बंचिछ करेंगे तूर जगा पर तुम्हारी चतूरता चेके तुम भी विद्वान हो तुम भी चतूर हो तुम भी विद्वत्ता रखते हो कोई देवी देवता की निन्दा करें उस समय पर तुम्हें खड़े हो करके देना है तुम्हें आपर गुलाया किसने इत्ता ज्यान देना था तो अपने घरवालों को दे दो भाभा में क्यों देने आया है उनके पाउं को पेड़े हाथ चोड़े उनके चरण को कड़े हैं हम शिवके हैं और शिव हमारा है सारी समस्या आता हल एक लोता जल्ब हम शिवके हमें धौंग परकंच नहीं आता हमारे पास में धेर सारा लेक्टू पेड़ा गुलाग क्या हुने मर्ती भजिय नहीं है हमारे पास में धेर सारा आपूशन हetes हमारे पास में धेर सारा रतन मानी को मोटी सोना चाथी नहीं क्योंकि मेरे सैंसर भागवाने को नच्छपन भोग चाहिए ना तुमारा रतन चाहिए मेरे भोले नाथ को ना तुमारा अबुशन चाहिए मेरे भोले नाथ को ना तुमारा रतन ना तुमारी जागिर चाहिए मेरे भोले नाथ जी को कुछ नहीं एक लोटा जल मिल जाए तो चड़ा दे वो भी नहीं हो तो मेरी बेल पत्री जो मेरे उपर चड़ी है वो इदो के बापी चड़ा दे वो भी नहीं हो तो सिखर का दर्शन करके अपने काम पर चले जा पर शिव जी ये नहीं कहते कि मेरे पाद चाल घंटा बेट जा शिव जी कभी नहीं कहते शिव जी तो करते हैं तेरा मन पड़े रोगजन कर पर गर जाए धटकना नहीं हुआ वेटा दक्तर को दिखाएगा बहुआ तुमारी सेवा तरदेगे पर तुमारे शरीर में अगर रोग हुआ है तुमारे शरीर में तश्ट आया है उस कष्ट पाव पावट उस कष्ट को तुमारा ना बेटा जहलेगा उस कश्ट को ना कमारी बहु झेले उस कश्ट को तुम्हें अकेले झेलना तुम्हारे करम की लिखी हुई गती को तुम्हें अकेले भोगना है अगर अकेले भोगना है तो बेटा अपना काम करे बहु अपना काम करो तुम अपना काम करो संतर जी के मंदिर जाकर एक लोटा ज एक पत्र और देखिए पत्र तो इत्ते आए हैं कि मैं क्या वर्णन करूं आप लोगों की भक्ति को धन्य है चक्तिस गड़ की पावन भरा तो इसे एक भी यह लेते हैं स्वास तेरी क्रपा से गणु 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 को मतार तू आयो शर्ण की हारे शंभुतार तू पक्कान क्या करूं मैं राथों के भेर का चप्टी महूत है खजाना को बेर करूं हम बसंत जी अगरवाज जी को कल भी धन्य बार दे रहे जो राज भी अपने सुभाम को यहीं कहा कि बसंत जी जिन्दगी में बहुत धार्मिक कारे करें होंगे आपने बहुत पाईजन करवाए होंगे अर शिव महापुराण की कथा में ये श्रोता नहीं आए और ना ये शुमापुराण की कथा में स्वयम शंकर इनके रूप में अवतार दिये करना पूप चली और रायपुर वालों डैहांडी मेदान में जो कथा चल ज़ई है और आसपा जितने लोग निवास करते हैं ये आप श्रोताओं की सेवा नहीं कर रहे हैं भक्तों की सेवा नहीं कर आपके दर्वाजे पर अगर आप एक शोता जो कथा सुनने आया है उसको अगर आपने मूझ जूटा कराया है पानी बिलाया है यदि एद जरासा उनका मुझ जूटा भी करा दिया या उनकी सेवा कर दी तो इतना अंदाजा लगा कर रखना आपने शिर्व की सेवा कर क्या देगा वो क्या प्रदान करेगा वो ये तो तीन महिने के अंदर मानों पड़ गए जब वो हाले कोसा में एक दिन की कथा सुनने पंडाल में आया तक कि दस साल से उलाद नीदी तो वो और दे दे तो वो किस अधर नहीं हो सकता वो कुवरिश्वर महा दे वही अंदा तुरांग कर दो कहीं भी बेट जा भज लो इसमन न कर लो किर्तन कर लो मंत्र जात कर लो उसका प्खल किया है इता हुआ लाग था दिखो इन्लमा गारू श्री लच्छमन भट्केजी के साथ में दूसरे गाओं में गई और वो रही है मैंने संकर पर विश्वास करा मैंने श्यूपर विश्वास करा काशी चाहु है और काशी नहनेवालों के साथ देशा हो पती ने कहा ऐसा नहीं यह कर्मइ लाठ पर लिखा नहीं इल्नमा धारुमान में को तयार नहीं माता हैं जब उनका विश्वास तूथा है किसी माता का मानती नहीं है ऐसा हो यह नहीं सकता मैं शियूप के मंदर जाती हूँ में भगवान का धजन करती हूं में मंतर जाग करती हूं में कीर्टन करती हूं और भगवान मेरे साथ ऐसा करेगा यह वो नहीं सब्सक्राइब हो मानती थी है विश्वास धड़ी है बरुशा पक्ता और रखो भगवान पर ऐसा बरुशा रखना कैसा जैसे तुमारे पास में दो लाख रुपे है और तुमने नया नया ड्राइवर रखा नया नया रुपे तुमारे पास में है और तुमें उसको घर भेजना है तुमने अपने साथ वाले ड्राइवर को देखा कि यह रहे तो भी नया नया आया है दो लात रुपे इसकी हाग में कैसे दे दू तब वहीं पर से तुमारा लड़का सामने से फेदल आ रहा था चटी किलास में पढ़ता था सिक्स किलास में पढ़ता ए चटडी में पढ़ता और तुमने अपने बच्चे को बुलाया इदर आई यह बेग भर ले जा तुरे मंटी को दे देना अगाप ड्राइवर पर वरोसा ना करकर तुमने वो छट्वी किरास के बच्चे के हाथ में बेग पकड़ाया और वो बेग पकड़ाया तो वो बेग बच्चे ने अपनी माता के पास में लेजा कर दिया अगर वोई बच्चा तुमारी फोर विलर गाड़ी को चलाने बेट जाएगा तो तुम उसको चलाने होगे जमके तो बोलो गाड़ी चलाने पर तुमने विश्वास नहीं करा परन्तु वो धन को वहां तक पहुचाने में विश्वास करा उसी तरह शिव महापुरान पर विश्वास इस्था करना कि ये हमें परमात्मा तक पहुचा कर रखिये विश्वास ड्राइवर पर भले भरोसा मत करना सुद लो री चत्र देड़ गाड़ी जी जी हो ये ड्राइवर पर भरोसा मत करना मनुष्य की दे मानों का शरीर है ये मानों की दे मानों का शरीर है जैसे आप वैसा सीवर बला माराजे आप ड्राइवर पर भले भरोसा मत करो पर जैसे बच्चे पर भरोसा करा जैसा मेरे देव अधिद्यों महादेव पर वेसा में विश्य महा पुरान पर भरोसा के नगर निलेटा है उसपर भरोसा थी इलनमादारों ने कहा कि मेरा बच्चा मर गया वो भी मैं पाशी जा रही थी कब मैं पार्वती महिया ने कहा नारग जी चिंता मत करो अगर वो काशी जा रही थी आरवती माता करती है सुनो देवरिशी नारग जो श्यु महापुरान की कथा में जाता है शंकर के द्वार जाता है शंकर वगवान के मंदिर देवालय तक जाता है जब तक वो मंजील तक नहीं बहुत जाता तब तक शंकर उसके साथ कदम से कदम मिला कर चलते रहते हैं तो दुख कैसे आप दुखाया कैसे पारवती जी ने एक लोटा जल शिव जी पुचड़ा जाए देवर शिमारत खड़े भगमान शंकर खड़े और एक लोटा जल पारवती जी ने शिव जी को चड़ाया जैसे ही पारवती जी ने भगमान शंकर को जल चड़ाया शिव जी के नेतर खुल गए नेतर खुले खुलते से पूछा गवरा क्या बात गवरा हुआ कि क्या बात बोलो गवरा गौरा करती है, पार्वती जी करती है, आपके तेज पुंज को अगनी देवता ले जाता कर दंगा जी के जल में देते हैं, तो उससे सलानंग कार्टीके का जन्म हो जाता है, तो किसी नारी का बच्चा आठवे महिने में जन्म ले लिया, और वो शमी के पेड़ के नीचे पड़ा हुआ है, पत्तों से ठका हुआ है, वो मरा हुआ है, जब आपके पेड़ कुंज को अगनी देवता दंगा के जल में देपर पुत्र प्रकट कर सकते हैं, तो क्या आपके कहने पर मरा हुआ बच्चा जीवित नहीं हो सकते हैं? मरा हुआ बालक जीवित नहीं हो, शुब जी बोले, पारवती तुम बहुत भूमा फिटा के बोल भई हो है, जराख सही से समझा मुझे, समझ में नहीं है, बोलो जराख क्या बालता, बारवती नहीं कहा, एक ब्राह्मन की पत्नी, इल्मा गारू, चंपावन में, अपने बच्चे को पर्सव के कारण जनम दे देती है, आठरो मही में, और उस इल्मा गारू का बच्चा, आठर मही में का मरा हुआ प्राण प्यागि, यह हुआ है, शमी के पेड़ के नीचे, वो बच्चा, शमी के पत्तों से धका हुआ, पड़ा हुआ है, आप अगर अपने बेटे पुत्र कार्किके को अगनी देवता से कहकर, जीवित करा सक तो क्या इस बच्चे को जीवित नहीं करा सकते, शिव जी ने कहा रुको, संति देख, मुझे भी तो ध्यान लगा कर देखने दो, शंतर बगवान, पार्वती जी के सामने ऐसा बोल रहा है कि मुझे ध्यान लगा कर देखने दो, शिव जी को ध्यान लगा कर देखने की तो को जल्वत कि आप कितने लोग कथा कुछ रवन करनी के लिए बेटे हो कहां कहां बेटे हो भले कोई देखे ना देखे पर संकर भगवान तो देख रहा है कि कहां बेटकर कथा कुछ रहा है शिव जी को कौन बताए कि ये बच्चा मर चुका है बच्चे में प्राणब नहीं है बच्चे में स्वास नहीं प्राण नहीं प्राण एक नारी के गर्व से बच्चा हुआ शमी के पेड़ के नीचे एक छण की देर नहीं करें संकर भगवान में उसी समय डमरू बजा दुदा उसी समय बजा दुदा उसी समय बजा दुदा और शिव judicial में तुम्हारे जैसे हैं संकर भगवान में तुम्हारे जैसे हैं UW सब्सम्राइं न तुम्हें कोई अंडर में युदेता है न कि इस ब्रॉड गेड़े वारी और उस द्रॉड जने हैं अच्छे सपा अप्षी conscious, और तुमने गुबाई रगाया। दर्वाजे पर खड़े हुए द्वार पालो ने कूच लिया। दर्वाजे पर जो खड़े थे किसको लगा रही है। रूप तो सरीय भी तूप! अप्षी रूप! और उसमें मौबाईल लगाया। ले बात करना और उसमें तुरं था सब्ढों बोल रहा है तुम जानता नहीं है ये जाना की नहीं प्ैजाना की नहीं प्लाटाया होगा इतने में आई मैंड़म आई आई ठीज आगा हां तुरांग जैसे तुम्हारे पास मुभाय होता है और जैसे काए अठ्की और तुमने मुभाय लगाया केसे अích कर भगवान के पर डब होता है जैसे ही तुम अठ्के उसने सभभु बचात तुरांग अठ्डम्रोस होता है इसलिए को अकड़ में कहते है आजो संकर वर्वान को जल चड़ाने वाला होता है शिव जी की पूजन करने वाला होता है शिव की कथा सुनने वाला होता है शिव महापुरार की कथा सुनने वाला हमेशा अकड़ में करेता है तो मुझे जानता नहीं मैं संकर जी का गौधान क करने वाला तू मुझे जानता नहीं है फालतू की बाद मुझे से मत कर स्री श्वाय को बोले ही नहीं कुछ कि जो रात को रोटे में आपर राइपुर वालों के तो भागे हैं जितने भी लोग रात को यह रोटे हैं तबी उनका इद्वार दल्शन करने जरूर आना और रात को रोखते हैं एसा बजां गाते हैं एतनी मस्ती में रहते हैं जैसे मालूम ही नहीं पड़ता कि यह घर में दे रहा है कि केलाश पर दे रहा है इनकी मस्ती आना इनका सुखा आना कि बाहर से कितने लोग आए जराथ उठाव तो जो राइपूर के बाहर की बहुत सारे हो रहे घर हो ताकि दर्वा की प्राइब और जो राइपूर से आए हैं वो तो तुम भी बहुत हो रहे घर हो ताकि दर्वा की बहुत हो तो होना चाहिए इसको पक्षियों से कुछ सीखो चाहिए मढ़ सीखो पर पक्षियों से एक बात हमेसा सीखना चाहिए पशू और पक्षी से एक बात जरूर सीखो जब तुम रायपूर से विलाई के लिए जाओ तो बीच रस्ते पर जब तुम गायों को देखना गवमाताओं को देखना जहां पर एक गाय होगी वहां 4-5 गाय जो भी खटी हो जहां एक बंदर होगा वह 4-5 बंदर जरूर होगा जहां एक पक्शी होगा वचार्करत्वाथ जरूर होंगे यहामें पशु पशी से सीखना चाहिए कि संगठित रहेंगे तो गनिया में कोई कर्मन ने कर सकता जो यहाँ अब सुभान सपश्टाइशन संगठित रहना किसंग जो अब भगवान की तथा वायनन कर रही है इन नमागारूं के लिए भगवान श्युव ने डमरू बजाया जैसे डमरू फड़गाया डमरू बजाते से अब डमरू बजाने का वी तरिका किसको बुलाना है